भाश्वा प्रदेश प्रवक्ता बलदेव तोमर ने कहा कि कांग्रिस प्रदेश अद्यक्ष द्वारा प्रेस वारता में लगाए सबी आरोप हवा हवाई एवं तथे से परे हैं उन्होंने कहा कि कांग्रिस के प्रदेश अद्यक्ष को कांग्रिस पार्टी ना प्रदेश अद्यक्ष मानती है और ना उनकी सुमती है तोमर ने कहा कि प्रधानमंत्री ग्रीब कल्यान अन्योजना भारत और हिमाचल के सभी ग्रीबों के लिए एक बड़ी राहत लेकर आई है देश के 80 क्रोड लोगों को क्रोना संकड के समय मुफ्त राशन देना अपने आप में अतिहासिक है हमारे द्वारा दिये गई सभी आंकड़े सच्चे होते हैं और पब्लिक डोमेन में होते हैं कोई भी उन्हें कभी भी देख सकता है उन्होंने कहा कि उद्योग ने हिमाचल में हमेशा अच्छा परदर्शन किया है कोविड किसमें हिमाचल में फार्मस्यूटिकल सेक्टर ने पूरी देश को पीपीई किट बेंटी लेटर से लेकर रेमी डीसी बेर जैसे सुविदाएं बड़ी मातरा में उपलवत करवाई हैं तोमर ने कहा कि बिरोजगारी की बात कांगरिस ना ही करें तो अच्छा है हमारी जैरम सरकार ने हाल ही में कैबिनेट द्वारा दस हजार से अधिक रोजगार के अबसर खोले हैं साथ ही परदेश में अनेकों सवाब लंबन योजना के अंतरगत सब रोजगार के अबसर परदान किये जा रहे हैं उन्होंने कहा कि जिस सोलर जैई की बात कांगरिस नेता कर रहे हैं वो कांगरिस सरकार में बनी नीतियों के अंतरगत लगे हैं कांगरिस अगर अपने कारे कार में अच्छी नीति बनाती तो आज इन नोकरियों पर हिमाचर के लोग लगते आज औरकंगरेश के प्रदेश-जज़क्स की जो फ्रहसवता हुई है उसमें उन्हें जो बाते रख़ी है उसस HAVAHz और बाते हैं तो अलांगरेश के जो प्रदेशहां ज़ीए उनको ना कोई प्रदेशह-ज़क्स कॉंग्रेश में मानते ॅलांको पुरे देश के अंदर पांच किलो जो चावल और एक किलो डाल पूरे देश के अंदर कोई भी गरीब व्यक्ति उस दोरान भूका नहीं रहा है और जो इमाचर प्रदेश के अंदर जो कल मानी एपीश गवहल जी ने कायक्रम रखा था उसमें जो लावार्ती थे उनसे उन्होंने उस बारे में बात की उनसे पूछा और समी लोगों ने मानने मोधी जी का धन्यवाद किया लगवग 5,070 डिपों के उपर ये कारेकरम हुआ लावार्ती उनसे बात हुई है और समी ने इसको एप्रिशेट किया है दूसरा कंग्रेस के अध्यक्ष जी ने कहा कि उद्योगों को लेकर जो गलत ब्यानबाजी उन्होंने करी है इमाचल प्रदेश के अंदर करोना काल में खास कर फार्मसुटीगल शेत्र में जो है बहुत बड़ी उपलवधी हुई है बहुत बड़े कार्य उस बक्त में हुए है हिमाचल प्रदेश में फार्मा उद्योग में पेवी, पीपी, क्रिट्स बगरा बनी, बेंट्री लेटर्स बने और रेमेडी सिवर जैसी दोईयां जो हिमाचल प्रदेश में उसका उत्पादन किया गया जिसका की पूरे देश को लाम मिल रहा है एक सबसे बड़ी बात है, उन्होंने कही कि हमाचल प्रदेश में भारी लोगों को रोजगार दिया जा रहा है जो अभी विदुत बोर्ड में 16 जैयों की निप्ट्या हुई है वो कॉंग्रेस की नीतियों की बज़े से हुई है कॉंग्रेस की वो पॉलिसी थी, कॉंग्रेस की वो नीति थी और 2018 में उसका परिणाम आया था, उस बक्त ये जैय लगे थे लेकिन माननी जैराम ठाकुर जी ने जो प्रदेश के लोग प्रेश मुख्यमंत्री है उन्होंने उस बक्तिस निरिने को निरस्त किया था और उसके बाद ये जो जही निकले थे, ये हैप कोर्ट में गए और कोर्ट का निरिने आया है, उनके पक्ष में आया है इसलिए अब उनको कोट का न्रिने का सम्मान करते हुए उन लोगों को रोजगार मिला है अगर कॉंग्रिस अपने समय में ऐसी गलत नीदिया ना बनाती तो आज हिमाचल परदेश के नौजवानों को रोजगार मिलता लेकिन उसके बाद भी जैराम सरकार जी ने आने वाले समय के लिए ये सारे जो भारी लोगों लगते हैं उसके फैसला लिया है कि अब हिमाचल परदेश के नौजवानों को रोजगार मिलेगा ये जनता को गुमरा करने वाली बात कांगरिस के परदेश अज्यवजी कर रहे है अपनी नीकियों के गलत फैसले उस बक्त उन्होंने लिये है उसका आज ये परिणाम है कि हिमाचल परदेश के नौजवानों को रोजगार नहीं मिला है उसके बाद उन्होंने कहा कि हिमाचल परदेश में बरोजगारी को लेकर जो है उन्होंने बात कही है अभी अभी केविनेट में माननी मुख्यमंत्री जी ने दस हजार से अधिक नोगमें का प्रावधान किया है जिसमें से की आठ हजार लोग तो मल्टी टास्कों वरकर जो है उपरदेश के अंदर लग रहे है अन्य विभागों में शिक्षा के शिक्रावधा लिए न्यूस के लिए सोलें से टीकारम शिर्मा किरिप आर्या आई एस अकेडमी राजा का तालाब बीती आदों से नाता सहेशना सीखा हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा गिरने लगती जब तो उनसे संबलना सीखा उनकी डांट से खुदको तराशना सीखा गर से दूर होकर भी दिल को हमेशा ये एहसास रहता है उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है भूशन जूलर्स अनमोल रिष्टों के लिए